नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel MLM Gyan Hi Gyan पर एक बार फिर से। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया Cryptocurrncy से रिलेटेड ऐसा प्लान लेकर आया हूं जहां पर आप बहुत अच्छा अर्निंग कर सकते हैं और अभी इस प्लेटफॉर्म पे शुरुआत लगभग सी हो रही है। इसकी पूरी जानकारी आपको इस पूरे वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिलते रहे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन और पहले जानकारी हासिल कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। और आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको LPN token में हम अपना किस तरीके से अकाउंट क्रिएट करते हैं और किस तरीके से हम अपना यहाँ पर स्टेकिंग करते हैं अपने अमाउंट के साथ में। तो इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा, बीच से स्किप मत कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने LPN token के बारे में आपको नहीं पता है, उसके प्लान के बारे में नहीं पता है, तो ऊपर आई बटन पे क्लिक कीजिए और वहां से सारी जानकारी हासिल कर लीजिए कि LPN token में हमको क्या-क्या मिलता है, किस तरीके से हमें यहाँ पर अर्निंग होती है। तो एक पूरा प्लान आपको इस वीडियो में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको वहां पर इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इसको देख सकते हैं, पूरी जानकारी इसकी ले लीजिए। लेकिन आज के इस वीडियो में जानते हैं किस तरीके से अपना यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करेंगे और हमें अकाउंट क्रिएट करने के वक्त क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और उसके लिए लेके चलता हूँ आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर।
तो फ्रेंड्स LPN token में या लग्जूरियस प्रो नेटवर्क में हम अपना किस तरीके से अकाउंट क्रिएट करते हैं उसको दिखा बताने के लिए मैं आपको लेके आ गया हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पर। और दोस्तों आज आपके लिए सुनहरा मौका है, आप LPN token में जल्दी से अपना यहाँ पे एंट्री कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आज इसका प्राइस भी बहुत कम है और ये आगे फ्यूचर में आपको बहुत अच्छी अर्निंग देने वाला है, बहुत अच्छी इनकम देने वाला है। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, जब बिटकॉइन 2009 में लॉन्च हुआ था तो मात्र 75 पैसे का था और आज वो करीबन दो, 2009 के बाद आज 2021 में वो चवालीस पैंतालीस लाख का आज की डेट में उसका प्राइस है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं Cryptocurrncy किस तरीके से हमको यहाँ पर बहुत सी अच्छी अर्निंग करके यहाँ पे देती है। तो बिटकॉइन तो अब दोस्तों पचहत्तर पैसे का नहीं होगा और पैंतालीस लाख का उसको ख़रीदना थोड़ा मुश्किल हो चुका है आजकल का कई लोगों के लिए। तो बेटर होगा कि हम आज की डेट में जो सबसे बेस्ट यहाँ पे जो क्रिप्टो कॉइन चल रहा है उसको हम यहाँ पर बाई करें और अपना फ्यूचर के लिए कुछ यहाँ पर इन्वेस्ट करें। तो दोस्तों तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा यहाँ पे टोकन आपके लिए है, यहाँ पे आप इसमें अपना एंट्री ले सकते हैं और ये बहुत ही कम दामों पे अभी मिल रहा है। अभी इसका करंट प्राइस आप जैसे देख रहे हैं, आप मैं इसको इसकी साइट पर लेकर आया हूँ। आपके पास कोई अगर रेफर लिंक है तो आप वहाँ पर क्लिक करके अपने उस पर साइन साइन अप अकाउंट पे पहुँच सकते हैं। नहीं है तो आप गूगल क्रोम खोलकर वहाँ पर आप यहाँ पर L P N token dot net यहाँ पर डाल देंगे तो आपका ये पेज यहाँ पर ओपन होके आएगा। ये इसका होम पेज है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो जिस ब्लॉकचेन पे ये काम करता है वो इथर स्कैन ब्लॉकचेन पे काम करता है। ये आपको अभी प्रॉफिट पे मिल जाएगा। कॉइन मार्केट कैप पे भी ये रजिस्टर्ड है और एन एफ एक्स पे भी ये रजिस्टर्ड है। यहाँ पे आपको ये देखने को मिल जाएगा। और साथ में अगर आप इसके बारे में और कुछ देखना चाहते हैं तो इसकी साइट पे आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। आप यहाँ से इसके बारे में बहुत सी जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं और इसको कई भी जगह पे सर्च भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी जानकारी आप यहाँ से लेते रहिए। आज फिलहाल मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इस पर हम किस तरीके से अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं और किस तरीके से हम यहाँ पर अपना जो यहाँ पे अपने मनी के साथ में हम कितना स्टेकिंग जो करना है, हमें स्टेकिंग प्रोग्राम में किस तरीके से हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और बताते हैं आपको क्या करना होता है। तो उसके लिए दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर साइड में जो थ्री लाइन्स यहाँ पर आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रही हैं, हम इन पर क्लिक करेंगे या हम डायरेक्टली साइन अप पे यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो हम डायरेक्टली यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देते हैं। जब हम साइन अप पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस यहाँ पे ओपन होके आता है। और यहाँ पर कुछ आपसे इंफॉर्मेशन यहाँ पे पूछी जाएगी जिनको आपको यहाँ पे फिल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहले कॉलम में आपको यहाँ पे लिखना है रेफर आईडी। अगर आप किसी के डायरेक्ट कोई आपके पास रेफर लिंक का है, आपके पास कोई ज्वाइनिंग लिंक है, अगर आप वहाँ पे क्लिक करके इस पेज पे आते हैं तो आपके पास यहाँ रेफर आईडी अपने आप ऑटोमेटिक भर के आएगी। और अगर आपके पास कोई रेफर लिंक नहीं है, रेफर आईडी नहीं है, तो आप यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के कोई भी रेफर आईडी लेकर के यहाँ पे आप फिल कर सकते हैं और उसको यहाँ पे आप भर देंगे और बाकी की डिटेल उसके बाद आप यहाँ पर भरेंगे। तो रेफर आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप ले सकते हैं अगर आपके पास कोई नहीं है तो। तो उसके बाद उस रेफर आईडी भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपना फुल नेम भरना है। और दोस्तों फुल नेम भरने के लिए आपको सबसे पहले ध्यान रखना होगा, यहाँ पर आपको वही नेम फिल करना है जो आपका आधार कार्ड या पैन कार्ड पे आपका मौजूद है। अगर आपका आधार कार्ड पे नाम कुछ और है और यहाँ पे नाम कुछ और आपने लिख दिया है तो आपको पेमेंट निकालने में दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए नाम भरने में आप बहुत ही सावधानी बरतें। यहाँ पर अपना वही नाम लिखें जो आपका आधार कार्ड या पैन कार्ड पे आपका लिखा हुआ है। और यहाँ पे नाम भरते टाइम सारे जो लेटर्स का यूज़ करेंगे हम कैपिटल लेटर्स का यूज़ करेंगे। कोई भी लेटर यहाँ पे स्मॉल लेटर में नहीं होना चाहिए, सारा यहाँ पे कैपिटल लेटर में ही इसमें हम अपना नाम भरेंगे। तो यहाँ पे अपना फुल नेम भर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दूसरे कॉलम में आपको यहाँ पे ईमेल लिखना है, ईमेल आईडी आपको लिखना है। और दोस्तों जो ईमेल आईडी आप यहाँ पे लिखेंगे वो वर्किंग होनी चाहिए और उसको आपको हमेशा के लिए संभाल के भी रखना है फ्यूचर के लिए, क्योंकि जब भी आप कभी यहाँ पे मनी विड्रॉल अपना करेंगे तो आपका उसमें ओटीपी वगैरह यूज़ होगा। इसीलिए जो भी आप यहाँ पर ईमेल लिखें, मोबाइल नंबर लिखें, उसको संभाल के रखें। उसको रखने के बाद दोस्तों हम यहाँ पर जो देख रहे हैं अगला मोबाइल नंबर कॉलम है, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे सबसे पहले यहाँ पे अपना यहाँ पे आपको कंट्री सेलेक्ट करना है। अगर आप यहाँ किसी बाहर कंट्री से हैं तो अपना कंट्री यहाँ सेलेक्ट कर देंगे, इंडिया से हैं तो आप यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है और मोबाइल नंबर में आपको कोई भी प्लस नाइन वन नहीं लगाना है क्योंकि वो डायरेक्टली यहाँ पर लग के आ चुका होगा। तो यहाँ पर अपना दस अंकों का कोई भी मोबाइल नंबर लिख भर देंगे यहाँ पे और मोबाइल नंबर भी आपका वर्किंग होना चाहिए, जो आपका यूज़ रहे हमेशा उस आपके पास रहे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड मिनिमम एट करेक्टर का आप कोई भी बना सकते हैं। यहाँ पर एट एट या फाइव मिनिमम आप फाइव करेक्टर का यहाँ पर कोई भी पासवर्ड बना सकते हैं और पासवर्ड अगर स्ट्रांग बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहाँ पे कोई भी आप अपना स्ट्रांग पासवर्ड यहाँ पे सिलेक्ट कर दीजिए जो आपको याद रहे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कंफर्म पासवर्ड करना है। जो आपने ऊपर यहाँ पे पासवर्ड भरा है वही यहाँ पे सिंपल का पासवर्ड यहाँ पे क्लिक भर देना है दोबारा से। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन पे एग्री करके यहाँ पे आपको साइन अप पे क्लिक करना है। तो इतना काम करने के बाद दोस्तों जब यहाँ पे भर देते हैं, सारी डिटेल यहाँ फिल करने के बाद जब आप साइन अप पे क्लिक करेंगे, साइन अप पे जब हम क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होके आएगा और यहाँ पर आप देख रहे होंगे ऊपर की ओर यहाँ पे आपका लिख के आएगा एक please enter the verification code send to your email ID. यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी जो आपने यहाँ पे फिल की थी उस पर एक कोड गया होगा, एक वेरिफिकेशन कोड गया होगा। उस कोड को बाहर से लेने के लिखने के बाद यहाँ पर टाइप कर देंगे और यहाँ पर वो कोड लिखने के बाद हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। जब यहाँ पे हम अपना ये वेरिफिकेशन कोड फिल कर देंगे उसके बाद दोस्तों हमारे मेल पर एक और मेल जाएगा जिसमें हमारा यूज़र नेम और पासवर्ड हमारा वहाँ पर आपको मिल जाएगा। दोस्तों इस यूज़र नेम और इस पासवर्ड को आप बड़े ध्यान से बड़े संभाल के रखें और हो सके तो इसको प्रिंट आउट करा करके अपने पास रखें, क्योंकि फ्यूचर में आपको जब भी यहाँ पे आप विड्रॉल करेंगे अपना टाइमिंग स्टेकिंग पूरे होने के बाद, स्टेकिंग टाइम जो पूरा आपका हो जाएगा उसके बाद जब भी विड्रॉल करेंगे तो आपको इनकी ज़रूरत पड़ेगी, या इन फ्यूचर कभी भी आप अपना फ़ोन अगर चेंज करते हैं तब भी आपको इनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें रहेंगी जो आपको फ्यूचर के लिए बड़े संभाल के रखना है। तो सबसे पहला पेज आपके लिए यही हो जाता है कि अगर आप आपके पास जो मेल पे आपका यूज़र नेम और पासवर्ड मिला है इसको आप बड़े संभाल के अपने पास रखें। तो इतना करने के बाद दोस्तों जब हम यहाँ पर दोबारा से जो हमारे पास यूज़र नेम और पासवर्ड गया है उसको हम यहाँ पर लेकर के जब हम अपना लॉगिन पेज पे आएंगे फिर से दोबारा से, तब वहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होके आएगा। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये हमारा न्यू वेबसाइट का लुक है। यहाँ पर न्यू वेबसाइट का लुक इस तरीके से आता है। अगर आप चाहें तो इसको पुराना लुक भी कर सकते हैं। मैं अभी आगे वो आपको करके दिखाऊंगा किस तरीके से पुराना लुक इसको करते हैं। हालांकि ये न्यू लुक है। न्यू लुक में आपका कुछ इस तरीके से पेज ओपन होके आएगा। ये नीचे की ओर आप यहाँ पे देख रहे होंगे ई कैश वॉलेट लिखा हुआ है, यहाँ पे बारह सौ पचास डॉलर लिखे हुए हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने डॉलर यहाँ पर मंगाए हुए हैं। यहाँ पे मैंने ने करीबन वन लाख के यहाँ पे ये डॉलर्स मंगाए हुए हैं। आपके पास यहाँ पे डॉलर नहीं होंगे, आप जब भी यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपका ज़ीरो लिख के आएगा, ज़ीरो ज़ीरो होगा। आपको जितना डॉलर यहाँ पे इन्वेस्ट करना है आप यहाँ पर डॉलर यहाँ पर मंगाएंगे। तो डॉलर कैसे मंगाए जाते हैं दोस्तों, उसके लिए आप यहाँ पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिए, मैं आपके यहाँ पे डॉलर ऐड करवा दूँगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर आगे का प्रोसेस कैसे करेंगे, स्टेकिंग अपने हम इससे कैसे करेंगे वो आगे जानते हैं। डॉलर के लिए नीचे किसी भी दिए गए नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं और वहाँ से डॉलर आप ले सकते हैं। पीयर टू पीयर यहाँ पे आपको डॉलर मिल जाते हैं और यहाँ पर बड़ी आसानी के साथ आपको दो दो से तीन मिनट के अंदर आपके पास यहाँ पर वॉलेट में आपके डॉलर पहुँच जाएंगे। तो उसके बाद डॉलर पहुँचने के बाद दोस्तों इसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर की ओर आप देख रहे होंगे एक्शन बटन है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। जब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों हमारे सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होके आएगा और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कुछ ऑप्शंस यहाँ पे खुल के आ चुके हैं एक्शन के बाद। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जब यहाँ पे सबसे ऊपर की ओर टिक करेंगे तो यहाँ पे स्विच टू ओल्ड डिज़ाइन लिख के आ रहा है। यहाँ पर जब हम क्लिक कर देंगे तो हम इसके पुराने वर्जन में पहुँच जाएंगे, लेकिन हमें यहाँ पे स्टेकिंग का देखना है। सबसे पहले हम यहाँ पे इसी न्यू वर्जन में देख लेते हैं कि हम स्टेकिंग किस तरीके से करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर आपको ओल्ड डिज़ाइन में भी लेके चलेंगे। तो उसके लिए हम स्टेकिंग करना है हमको यहाँ पे अपने डॉलर से, तो हम यहाँ स्टेकिंग का जो ऑप्शन देख रहे हैं इस पर क्लिक कर देंगे। और जब स्टेकिंग पे क्लिक कर देंगे दोस्तों तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं लिख के आ रहा है choose your staking payment method और कंप्लीट, मतलब यहाँ पे तीन स्टेप आपको फॉलो करनी है, जिसके बाद आपको यहाँ पर अपना अमाउंट के साथ आप यहाँ पर स्टेकिंग कर लेंगे। तो तीन स्टेप कौन कौन सी हैं, इस पेज को जब हम ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे तब हमें यहाँ पे नीचे कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कुछ कॉलम्स बने हुए हैं, कुछ डिटेल यहाँ पे फिल करनी होगी। जैसे सबसे पहले आप देख रहे होंगे यहाँ पर लिखा है सिलेक्ट स्टेक ड्यूरेशन, तो यहाँ पर आपको ड्यूरेशन सिलेक्ट करनी है, कौन सी आपको ड्यूरेशन यहाँ पे लेनी है। ड्यूरेशन जब सिलेक्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप ले सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं 18 मंथ है, 36 मंथ है, 48 मंथ्स है और 60 मंथ्स है। यहाँ पे आप जो चाहें वो ड्यूरेशन ले सकते हैं और सभी के Devident यहाँ पे आपको अलग मिलते हैं। जैसा कि आपको प्लान में बताया गया है 18 मंथ का Devident जो होता है वो तीन परसेंट है, 36 मंथ का 4 परसेंट है, 48 मंथ का 5 परसेंट और 60 मंथ का आपका सिक्स परसेंट आपका पर मंथ यहाँ पर आपको Devident मिलता है। तो हमें जो भी यहाँ पे टाइम पीरियड लॉक करना है, स्टेक करना है ड्यूरेशन के लिए, वो हम यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर जो नीचे की ओर कॉलम देख रहे हैं, यहाँ पर आपको डॉलर यहाँ पे सिलेक्ट कर दे हैं, कितने डॉलर यहाँ पे आपको लगाने हैं। तो डॉलर के लिए आप यहाँ पर सिलेक्ट कर देंगे।
जैसे यहाँ पे लिखा है हंड्रेड डॉलर लिखा हुआ है, इसको हम यहाँ पे प्लस करके यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, माइनस करके यहाँ से इसको घटा सकते हैं, लेकिन ये हंड्रेड मल्टीपल घटते बढ़ते हैं। अगर हमें बीच में कुछ चेंज करना है, फिफ्टी करना है, तो फोर्टी करना है, तो हम यहाँ पर कट करके अपने आप इसको ठीक कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर पूरा बारह सौ पचास डॉलर का करना है, तो हम इसको बारह सौ पचास यहाँ पे कर लेंगे। उसके बाद इसको बारह सौ पचास करने के बाद जितना डॉलर हमें यहाँ पे करना है, डॉलर उतना सेलेक्ट करने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमें प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देना है, लेकिन यहाँ पे मैं अभी नहीं करूँगा क्योंकि मैं पहले आपको यहाँ पर ओल्ड वर्जन दिखाऊंगा, क्योंकि आगे की स्टेप्स जो हैं वो ओल्ड वर्जन और न्यू वर्जन दोनों में सेम है, तो इसलिए पहले मैं आपको अब ओल्ड वर्जन में करके दिखाता हूँ। तो ओल्ड वर्जन में करने के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था, ओल्ड वर्जन में करने के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक्शन बटन पर क्लिक एक्शन बटन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद हमें वहाँ पर स्विच टू ओल्ड डिजाइन मिल जाएगा, हम वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर आ गए हैं ओल्ड वर्जन में, और ओल्ड वर्जन में आप देख रहे होंगे उसी तरीके से कुछ यहाँ पर चीज़ें लिखी हुई हैं, जैसे आप ई कैश वॉलेट यहाँ पे देख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे मेक न्यू परचेस यहाँ पे आप देख रहे हैं लिखा हुआ, तो स्टेक का यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलता, यहाँ पे लिखता है make make a new purchase. तो हम यहाँ मेक अ न्यू परचेस पर क्लिक करेंगे और बाकी यहाँ पे आप ऊपर के देख रहे होंगे ये आपका रेफर कोड यहाँ पर बन गया है, ऐसा ही आपका न्यू वाले पे भी बन जाता है। तो यहाँ हम फिलहाल यहाँ पर स्टेकिंग कर रहे हैं, अभी आपको स्टेकिंग सिखा रहे हैं, तो इसके लिए यहाँ पर आप मेक अ न्यू परचेस पे क्लिक करेंगे। मेक अ न्यू परचेस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ भी आपको सेम वैसे ही ऑप्शन आप मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको सबसे ड्यूरेशन सेलेक्ट करना है और ये इसके जो पीछे आपको यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे आपको यहाँ अपना जो डॉलर्स हैं उनको सिलेक्ट करना है, कितना डॉलर्स हमें यहाँ पर स्टेकिंग में लगाना है। तो दोनों चीज़ें यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे और उसके बाद जब हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको दोनों साइटों पे, चाहे न्यू वर्जन हो या ओल्ड वर्जन हो, आपको दोनों में इसी तरीके से कुछ इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे आपके पास कई ऑप्शन खुल के आएंगे, तीन तरह के ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने खुल के आ जाते हैं, जहाँ पे सबसे पहले लिखा है पे विद ई कैश वॉलेट, दूसरा है पे विद क्रिप्टो कॉइन्स या पे विद LPNT coins. तो इनमें से दोस्तों हमारे पास जो भी होता है हम उनमें से यहाँ पर इसमें अपना पेमेंट कर लेते हैं। फिलहाल तो मैं आज आपको ई कैश वॉलेट से आपको पेमेंट करके दिखाता हूँ। ई कैश वॉलेट से स्टेकिंग करना चाहूँगा। तो उसके बाद हम यहाँ पर ई कैश वॉलेट के सामने जो एरो यहाँ पे बना हुआ है हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमसे यहाँ पे पूछा जाएगा कन्फर्मेशन मैसेज एक आएगा, पॉपअप खुल के आएगा और यहाँ पर हम पूछा जाएगा आर you sure, तो यहाँ पर हम श्योर हैं और इसके लिए हम यहाँ पर येस पर क्लिक कर देंगे। यस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारा यहाँ पे ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा और हमको यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन नंबर मिल जाएगा और साथ में हमें यहाँ पे अपनी इनवॉइस भी मिल जाएगी। दोस्तों इनवॉइस मिलना ही एक सबसे बड़ा यहाँ पे खूबी है, क्योंकि जहाँ पे इनवॉइस नहीं है तो वहाँ पे नंबर दो के काम होते हैं, पर यहाँ पे आपको टैक्स इनवॉइस पूरा सब कुछ मिलेगा, ट्रांजैक्शन आईडी मिलेगी जिससे आप अपना भी कोई भी यहाँ पर अपना ट्रांजैक्शन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से आप अपना इनवॉइस लोड कर लेंगे और इतना करने के बाद आपका यहाँ पे स्टेकिंग हो जाएगा।
जब आप यहाँ मेन पेज में आएंगे तब आपको यहाँ पे जो लिखा है अभी ज़ीरो, यहाँ पे आपके टोकन लिख के आ जाएंगे। जितना भी आपको उस करंट प्राइस के हिसाब से जितने आपके उस डॉलर में टोकन बने होंगे वो आपके यहाँ पे लिख के आ जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों इसी तरीके से आपको और ये ई कैश जो वॉलेट है ये आपका यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा फिर से, क्योंकि आप यहाँ पर सारे यहाँ पे स्टेक कर लेंगे। दोस्तों एक चीज़ और भी ध्यान रखेंगे, जब हम यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, जब हम डॉलर यहाँ पे फिल करते हैं तो डॉलर हमेशा यहाँ पे इवन नंबर में होना चाहिए, ऑड नंबर यहाँ पर नहीं लेता है। तो इस बात का ध्यान रखें, हमेशा इवन नंबर का ही यूज़ करें। जैसे कि 100, 108 आपका हो गया, एक सौ, एक सौ, एक सौ दो हो गया, एक सौ छः हो गया, इस तरीके से आप यहाँ पर यूज़ करें। इससे आपका जो इवन नंबर यूज़ करेंगे तभी आपका यहाँ पे स्टेकिंग हो पाएगा। अगर आपने ऑड नंबर यूज़ किया है, जैसे कि 9 यूज़ किया है, 11 यूज़ किया है, तो ये आपका यूज़ नहीं होगा लास्ट में, इसलिए इवन नंबर का ही यूज़ करें। तो इस तरीके से हम यहाँ पर अपना स्टेकिंग करते हैं। और दोस्तों डॉलर लेने के लिए दिए गए नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, आपको डॉलर तुरंत यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे और बड़ी ही आसानी के साथ यहाँ पर अपना स्टेकिंग कर सकते हैं और अच्छी सी अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। अभी तक अगर आपको यहाँ पे प्लान इसका नहीं पता है, LPNT plan क्या है, कैसे यहाँ पे इनकम होती है, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं या ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पे इसका प्लान जान सकते हैं कि इसमें हम किस तरीके से अर्निंग करते हैं। और दोस्तों ये बहुत ही खूबसूरत प्लान है, यहाँ पे बहुत ही अच्छी अर्निंग होती है, काफ़ी लोग यहाँ पे अर्निंग कर रहे हैं। आप भी यहाँ पे छोटा सा इन्वेस्टमेंट करके आप देखिए यहाँ पे कितनी अच्छी अर्निंग होती है। और जितना इंटरेस्ट यहाँ पर मिलता है दोस्तों, इतना इंटरेस्ट आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला है। एक तरीके से आप Devident को हम इंटरेस्ट मान लेते हैं, तो अगर आप देखा जाए तो जो यहाँ पे Devident मिल रहा है वो आपको उतना कहीं नहीं मिलने वाला है। तो अच्छा सा आप इन्वेस्टमेंट कीजिए और यहाँ पे अपना Devident के साथ में अपनी अर्निंग कीजिए। दोस्तों वीडियो कैसा लगा इस कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताएं, और अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और अपनी टीम बनाने में जल्दी से जल्दी इसको यूज़ करें दोस्तों। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइए। और मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।